अलब चंख्यक मोच्छे के अध्यक्षे को जनाब अब्दुल अरशी दंसारी शाहाद और हमारे राजिसवा में ने तापनी पाक्षे इनकी आवाज जब जब संसर चलती है बराबर आपको सुनने को मिलती हो एचे आदनिया रूगी जेखनी हमारे रास्टी उपात्याख्षे हमारे अप्रियप्भाई जनाब मुक्तार अप्थास नगुद आदनिया नजमाह है कुल लगी और हमारे देश्चनली स्पोग प्रसंग हमारे चोटे भाई जनाब साहनवाज दूशे और शेखे इंचार्ज, डाप्टर जेगे जैन साथ, तरी महेंदर जी पांड़े, अबजाल साथ और जो पूरे संदखन के जब्मेदारी बेश बहर में समाल दें ऐसे मारे रहार्पी जन्तापार्टी के महामंद्री संदखन सिवान राम लाजी, यहां उपर दित मेरे सभी सर्माने दोस्तों आप सब लोगों ने बहुत लिगरम जूशी के साथ हम लोगों का खैर मक्दम किया है लेकिन तहसी का तकाज़ा है कि खैर मक्दम कभी एक तरफा नहीं होना शाहिए इसलिए मैं भी अपनी क्रब से आप सभी वहन उलाईयों का और मैं जानता हूँ कि जनाव रासिस साहब ने इसे हिंदुस्तान के मुस्मिन समाज को भाज़ती जन्दापार्टी से जूलनी जो कोशिस दार्व लगी है वैसे कोशिस्तों हमारे नक्वी साहब हमारे साहनवाज से लिए हमारी वेहन दर्व पहुत अब्रतुल्ला लिए इन लोगों के दोरा परावर होती रहे लेकिन जिदनी सरक्रियता आयो अधिक होने के बाउदूद अब्दल्रजी साहब की देखने को भी दिए उनकी सौमता उनकी शालिकता सच कुछ उसकी जिदनी भी मैं सराना करूंग और कम मैं अर्मा elastic को भी जानता हूं इस देख कर था का मुस्लिंद समाज केuição के जर्ःखन में यह बाट पैठा दी गई ब्हारती जन्तापारदी यह अच्जूत है भारती जन्ता भारती इस देश के मुस्लिम समाज से नफरत करती है यह जेहन से लिएके बात बैठा दीगे इस सचाई को जानता हूं तो भारती जन्ता पारती माइनार्टी सेल के लोगों को उस कमूनिटी में काम करने में कितनी मुसीवतों का सामना करना पड़ता है इसका भी मुझे एहसास है आप लाख हमको समझाने की कोशिश करते हैं लेकिन आज भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो केवर ओट बैंक की राईवीट को ध्यान में रखते हुए यानि चाहे जैसे भी हो हमारी सरकार बढ़नी चाहिए भलेगी देश के ओना टूट जाए इस सोच वाले जो लोग है बरावर हिंदू, मुसल्मान, इसाई इनके बीच नफ़क पैदा करने की गूसिस करने हैं लेकिन मुझे ये बताते हुए बहुत हुशी हो रही है कि आज हिंदूस्तान में दिनों दिन एक ऐसा माहूर बनता जा रहा है जब हमारा चाहे मुसल्मान हो, अत्वा इसाई हो, अत्वा दूसरी मधब के लोग के हो नहीं सबी इस हकीकत को सवीकार करने लगे है जैसा हम भारती जन्ता पारटी के बारे में हमको पहले बतलाया जाता था भारती जन्ता पारटी वैसी राइडिक पारटी नहीं है और मैं पारटी का अठेक्स होने के ना परत यकीन आधी हवाता को कहना शाहता ह laborator दोस्तों, जिसको भी शाक्षी मांकर करना हूँ को मैं कहने को तैयार हूँ, हम भारती जन्तापार्टी के लोग के वलत सरकार बनाने के लिए राजी नहीं करते हैं, हम भारती जन्तापार्टी के लोग देश बनाने के लिए राजी नहीं करते हैं, और शायब यही कारण है जिन्हें हमने प्राइब निस्टियर कंदीरेट के रूप में प्रुजप किया है स्री नरेंदर मोजी उनसे लोगों ने पूछा कि यह बखलाओ कि स्ट्राओ की डिफिनिशन क्या होती है तो मेरंदर भाई ने क्या कहा इंडिया फर्स्ट पहले भारत यही शेकलोजम की डेफिनिशन है बतलब बतलब क्या होता है बतलब यह होता है जा पंत बजहत हर इस आधार पर नहीं बनी इनसाफ और इनसानियत के अभार पर इस देश की राई नी थोड़ी चाहिए यह सम्दी जोड़ी है बित्रो हम कमनल है हम साथ बाई है क्या हम यह चाहते थे कि भारत का पटवारा मर्यान क्या थार पर होना चाहिए यह लिए सब्ता हमारे हाथों में आनी चाहिए इसमें कुछ लगों ने प्रमक भूविगानी आई देए मौलाना अदूलकलाम आदाग को मैं जानता हूं कि मौलाना अदूलकलाम आदाग यह कभी नहीं चाहते थे कि भारत का मजभ के आदाग कर दिवाजन होना चाहिए बहुत सारे ऐसे दिगर मुस्लिम कमर्णी के रूप लेकिन अंग्रेजियों की साजी काम आई मजभ के आदाग पर हमारी भारत मता के इच्छाथी के दोख बड़े हो गए जिन लोगों ने मजभ के आदाग पर इस देश का विवाजिन सुईकार किया है सच्मुझ सांपदाईग और कमिनल हैं तो वे लोग हैं भारती ये जंतापार्टी सांपदाईग को अच्छाथी नहीं सांपदाईग का जाता है 1984 की आप दिलाना चाहता हूं जब स्रमादी इंद्रा कांधी के हत्या हुई उस समय हमने नहीं कहा था उनकी हत्या के बाद जो बड़ा प्रिक्ष गिरता है तो धरती इल्दी है ये हमने नहीं कहा था कामलस के दिगत नेता पड़े नेता जो बाद में प्राइम मिनिस्टर हुए थे उन्होंने कहा था हम लोगोंने क्या था माइनार्टी जो थी शिक्ष कमर्णी उनके उनके उन पर जो जल्म हो रहा था उसको कंड़न किया था और उनके बचाने के तिए जितनी ताकप लगा कि या सकती है हम भारती ये जन्ता पारठी के लोगोंने वर नाकर लगे का अधा है आगा हम लोगोंने ने कि बात कि जाते है तो रदी जन्ता पारठी आएगी तू दम्मे करा देगी तो फसलिव करूंती का सफाया हो जाएगा इस देशे मैं आप से जाना चाहा हूं गोव जान पर मरिफार की जंदा पाइस घराजस्तान में पांच वरसों में पांच वरसों तख लगाता हूं आपर कांगर्स की हुआ रही है क्या यह सच नहीं है बशुनदा राजे के शासंकाल में एक भी साम पढ़़ा इंदनगा राजस्तान पे नहीं हिए और सर्माजी तम लेए उपका क्यों ऐसा होता है। गुजराद बदमर्देश में दन्गा हुआ है। छोगी मोटी वाराद का ही हो गई होगी वो तो चाहतियों के बीच मी कभी कभी हो जाती है। गुजराद गुजराद के बारे में कहा जाता है। जैसे लगता है मुख्यमंत्र जहते हैं नरेंदर बोजी ने सारे गुस्विन समात के कभरे हम का आदेश देखिया। ज्यादा तर कैम्पों में जाने के अजी कोशिश की है उस समय हमारे मुख्यमंत्र नरेंदर बोजी तो गुजराद के लिए। बहनोबाई यो मुस्मिन समात के कैम्प जहां लगेते हैं वहां लगेते हैं उन्होंने अपनी तरफ से कोशी की है। सारी देश में यहां जाना को पैड़ा करें। देश में हैं कि और एक दंगे की चाश्या होती है गुईराद की। क्या गुईराद में उसके पहले दंगे नहीं हुए हैं जभी देश देशाई कांग्रेस के मुख्यमंत्री थे। मस्चिद और मदार बरबाद कर दिये गए नस्र कर दिये गए थे। वह कांग्रेस को यहां में जाता है। इतना ही नहीं। विश्टर साइकिया हुआ करते थे आसम के मुख्यमंत्री एक दिन में पांच हजार से अधिक मुसल्मानों का कत्रियां हो गया। किसके क्या भारती जन्ता पार्टी करें। उन्हें तो आप जाते ही करते हैं। कि और ओध बैंक किराजी चाहे जर्चे भी हो इतना बदनाम कर सकते हैं। बदनाम करो दरदर बोधी को। ताकि पूरी भारती जन्ता पार्टी बदनाम हो यहां। इस देश का मुस्लिम सभाई भारती यता पार्टी से दूर चला यहां बैनुबायों इस हकीकत को समझिए यह मैं आप सब्सक्राइब करना चाहता हूं मैं भी उत्तरवदेश का मुख्य मंतरी रहा हूं उत्तरवदेश के यहां पर लोग मोजून है काफी है आप बतलाईएगा वीडिया यहां पर बैटी हुए और आप से पूछना चाहता हूं उत्तरवदेश के लोगों से उत्तरवदेश का मैं मुख्य मंतरी रहा हूं क्या है पॉट कर लो सुछ नहीं हैं जादा दिन नहीं रहां कि बसा जाल मुख्यमंतरि रहां किया शच नहीं संस्कृति के अध्यागों की पंशायट जिर मैं मैं मेने मुख्यमंतरि आवागत के उर सात मदर्से के भी अध्यापकों की पंचायत मैंने बुख्रिंटी आवाज दिए वर्फ वर्पोर्ट के लिए जो कुछ भी हमको उस समझ प्रिशाव दिया लिया क्या हमने नहीं किया कोई ही तो बता है कब तक मुष्मिन समाच हुए से ही गुम्रा किया जाता है आज कोई कहता है सच्चर कमेटी के लिए बोर्ट आ गई फ़रा रिपोर्ट आ गई मुस्लिम समाच के हालत बहुत खराब है मैं मांता हूँ खराब है मैं उसे नकारता नहीं है कौन ये पैदार इसके लिए है इस आजार भारफ में सरस्ट वर्चों के सरस्ट वर्चों 67 यर्ज के साधादी के काल में मोर तैन 55 यर्ज तक यदि हुकूमत यदि किशी ने की है तो कांगर्स ने की है खारजी जिद्धा पार्टी ने नहीं की मैं कांगर्स के लोगों से पूछना चाहता हूँ आप तो या बताओ क्यों तुम्हारे 55 यर्ज 55 वर्चों की हुकूमत के बावजूर आज ये मुसर्मान क्यों करीब हो रहा है और बैर वाजियो आपसे कब यूद नहीं मोर उमर नकली और सारवास दोनों इस पाथ के हमारे साथ चीदे मैं यादा हूँ तो दंके की जोट पर मुस्किन समाज की बीड में बोरता हूँ हमसे कोई कहए भारत सम्मिधान मजभब के आदहार पर रिलियर्वेशन की राज़़त नहीं देता है ऑप रिलियर्वेशन चाहते हैं हम ये कहते हैं चाहे हिंदु हो, चाहे मुसल्मान हो, चाहे हिस्थाई हो, जो भी करीब है, उसे आरख्षन दिया जाना चाहिए, उसे तरुप दिया जाना चाहिए, उसे तरुप दिया जाना चाहिए, उसे तरुप दिया जाना चाहिए, क्या यह है कि इंसाफ और इंसानिया का यह इंतक आ करने वाले लोगों की जिहन में बराबर यह बना रहेगा और एक दूसरे से लड़ते रहेंगे और अपने हम बराबर सरकार बनाते रहें इवाइड एंड रूर पांको और राज करते क्या शाहते हैं आपके देश ऐसे ही चल्मा चाहिए अटल विहारी बाइड पर ही उल्हान मंद्री के चपसे उन्होंने अपनी राजियेंटी क्यात्रा व्रारंदी तब से बराबर रास्ट्रिया सोयंचे वक्त संद भारतिये जंसंद और भारतिये जंधांपार्टी के साथ दूरे रहे हैं छैसाल के आप में उनकी उकुमत ऐ हैं आपickी में आपकूशना चाहता हूं कितने क्वाणी अग्यट तरमके सक्षमें बहरा है वही राजिया को लिए कि नसों में भाय है था और हो सबके नसधारा है क्या वह इन्साफ और इलसानियत कि राजिया गांते कर दे माय है पैसला आपको करना है बात है बहुत सारी आज बारे प्राइब देशन कंडिरे नरंदर भाई के बारे में अरे रात वहां तो मुस्मिक बहुत दर्दा है सखारों की संख्या में भारती जंता पार्दी के सिम्बल से जीत कर नगर बंचायत नगर परिशत नगर निगम और साथी साथ वार वीधायत मुस्लिम समाज के लोग है भारती जंता पारदी के दिए कोई जहां कर देख है हमारे विडिया के में प्रवी हैं हम खड़ें मेरी बाद गलत हो तो गलब चला दें कुझे कोई याँ पती नहीं क्या यह सच नहीं कि हिंदुस्तान में प्रत्यपिटा इलिकम प्रत्यव्यक्ति आम्दली मुस्लिक समाज की सरवादी कैनी किसी राज्य में है तो वह बूजर आख यवाद दीजे कांगरेस के लिखो कांगरेस के दोस्तों हमें तो पर तन वरस तक हुए अब इते हालाओ नहीं पहला करता है उस सथ में तो दस साथ हुए हुए और ऐसे हालाओ पहला है इस देश की सबसे बड़ी अधालत में भी कह दिया कि जो आख दो हजार दो में क अब क्या चेहिए, क्या आदावत की बाद भी आत्माने को तैयार दी हो, इसी लिए पहनोबाई हो, ज्यादा नहीं वो लुपा, आज आप सबसे यही अफिल कर गया हूं, आपने माइनार्थी मोर्चे के, सभी अपने कारदा पहनोबाई हों से, हिम्मत और साहस आत्माम को और सोब को हम निए तो थो अपन लोगों के भी जाओ और आप अबनी बारवहरोन हो, हमारा अबरी का दिवह हमारा प्रइशानि लिए ह बार-वार कहता है, भाई हम से पोई कंशी दाहिता है, हमारा धर्म क्या है? तो मैं कहूंगा सुमी दान हमारा धर्म है, कांति और मैं इस बार एक सिर्दिंदी बिदन स्बसे करना शाहता, कर चुनाओ जो है ज्वारता, बैनो भाईयों किसी पार्फी कि सरकार बनाने के लिए चुनाओ मत करो, इस बार चुनाओ अधी आप करो, तो देस बनाने के लिए चुनाओ करो . जरकार बनाने कि दिम्द करो, कलेजे परहांत रखकर खुद जो भी बापें हमने रखी, जो भी मन में सवाल पहरा हो, आप पूछ लेना, कभी भी जहां गरवड़ दोगा, कहीं या नी हम लोगों के पार्ट पर नी कोई गल्थी और चुक हुई होगी, तो मैं आपको यकीन सभघे आता हूं, क्रामसीष युगाठर अffनसेल युगाठर रखना मतरे चौमाठर चौमाथ आपले। इन लोगाने बराबर आपको च्हला है और जोखा दिया है अब लोग करते हैं कि हिंदू त्वकी बाद करते हैं हिंदू त्वकी बाद करते हैं यह बता है, इस देश की सफ्टे बढ़ी अदालब ते है, उससे हिंदुत्वा की डेशन देते हुई है, कहा है? यह है तो जीवन जीने का तरीका है. It is nothing but a way of life, nothing more than this, इससे जादा कुछ ने. अजयरा मान लिया, मान लिया, थोड़ी देर के लिए के आप है ने हिंदुत्वा में, हमें कोई उससे पढ़े, मान लियर यह बता हुआ, इसी हिंदुत्वा की डेहरते वाले लोगों दिमी पर सुथाई व पुद्मबकम का संदेश की है? इसके रिशियों और वनीशियों ने जो यह वार कही ना यानि केवर भारत की धर्ती पर रहने वारा इंसान क्यों हम उसी को परिवार नहीं मांते हैं बलकि सारी दुनिया की धर्ती पर रहने वारे इंसान को परिवार मांते हैं कहा वो कहता है कि मुस्मिन समाज को मार डालो, कृषिम समाज को मार डालो, इंचे नफरतो, हम क्यो नफरत करें हैं, हम आपसे मुफ़फ़ करते हैं, विज्वरों कर आपको यपीन दिलाता हूं, वारी पार्टी आपसे मुफ़फ़ करते हैं, हरे उनको देखा बार बार, कंक कि यहीं संदेश सब सब इतर पहुंचा करें कई बार उनको देख लिया है अले आप पांच साल में बार चुनाओ कुंगे ही ना लोक दंद रहें आपको पूरा हगाते हैं एक बार देख लिए एक बार में हम आपकी कसोई पर दिक खरे नहीं उतरे उतरे तो फिर आप दुबारा कभी मी मेरी तरफ नजर उठा कर भी मत देखना या मैं आपसे कहना जाओ कि इनी सब्दों के साथ मैं आप सब से भी करते थे कि इम्मत तो साहां के साथ खड़े हो जाएगे। और फारदिये जन्तापारटी जिसका चुनाओर जिन्मे मी कमल का फूल है। अर कमल का फूल भी पैदा होता है तो कीछर से पैदा होता है। उसको खिलने दीए खिलाएए ये खिलाने के जम्मेनारी आपकी है भारती जन्तापार्टी की सरकार बनाएए आपको हम एक मजबूत भारत देंगे ऐसा भारत देंगे जिस भारत में परस्तर भाई शारे का रिस्टा होगा इंसान और इंसानी पीच नफर पैड़ा करने की ज हैवानियत को बंदेट किया जायता है कि तो आप ही चाहते हैं कि हम ही क्यों चाहते हैं आप ही चाहते हैंगे नहीं चाहते हैंगे नहीं चाहते हैंगे इंसानी अधिक अधिक अधर हो जाया है तब के कामकार्ट को देख लिया है हम लोगों के भी कामकार्ट को आप लोगों आपना हूं कि अब्ली वार्डियों मिलेंगे लोग सवार की चुनाव के बात, तो मैं जो अबता हूं कि क्लियर मेजारोटी के साथ, पॉम बहुमत के साथ भादी बाती जाथ होगी, इनी शुक्तां के साथ आपके जब बाती हूं.